परिचय आओ सीखें विभिन तरह के जन्तूओं की पहचान करना जन्तूओं के शरीर के विभिन अंगों का वर्णन करना विभिन जन्तूओं के खाने की आदत के बारे में विभेद करना पक्षियों की चोंच वह उनके पैरों के बारे में बताना आहार श्रिंखला को परिभाशित करना जन्तु दोस्तों, हम जानते हैं कि जन्तु सजीव प्राणी होते हैं वो चल और बढ़ सकते हैं उनमें अपने तरह के नए जन्तु उत्पन करने की ख्षमता होती है हम अपने आसपास विभिन तरह के जन्तु को देख सकते हैं वे विभिन आकार प्रकार और रंग के होते हैं धर्ती पर विभिन प्रकार के जन्तु रहते हैं इनके प्रकार हैं थल्चर, जल्चर, जल्स्थल्चर, कीड़ा और पक्षी आईए इनके बारे में ज्यादा जाने धर्ती पर रहने वाले जीवों को थल्चर कहते हैं गाय, बकरी, कुत्ता, शेर और बाग इसके उधारण है आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि कुछ थल्चर जमीन के अंदर बिल बनाकर और लेकर रहते हैं जैसे केचुआ, चूहा और साप जन्तुओं के शरीर के अंग थल्चरों का शरीर मुख्य तह चार भागों सिर, गर्दन, धड़ और पूँच में विभाजित होता है सिर में आख, नाख, कान और मुह होता है शरीर का अगला अंग है गर्दन गर्दन जन्तुओं को अपना सिर, उपर नीचे और दाएं बाएं करने की सुविधा देती है धड़ के अंदर शरीर के कई अंग होते हैं कुछ जानवरों में पूँच शरीर का संतुलन बनाने में मदद करती है जन्तुओं की खाने की आदतें सभी जन्तुओं को उर्जा पाने और विभिन कारियों को करने के लिए भोजन की जरूरत होती है वे विभिन प्रकार के दातों की सहायता से विभिन प्रकार का खाना खाते हैं शाक भक्षी शाक भक्षी पेड़ पौधे खाते हैं उनके दात, घास और पत्तियां पीसने के लिए तीखे और चप्टे होते हैं गाय, बकरी और भैस शाक भक्षी जन्तुओं के उदारण हैं। मास भक्षी अपने तेज, नुकीले और मजबूत दातों से मास खाते हैं। शेर और बाग मास भक्षी जन्तु के उदारण हैं। सर्व भक्षी पौधे और मास दोनों खाते हैं। भालू और कववा सर्वभक्षी के उदारण हैं। भोजन की विशेश आदतें जन्तूओं के खाने की सामान्य आदतें जानने के बाद, आईए अब हम उनके भोजन की विशेश आदतों के बारे में जानें। मधुमक्षी अपने मुख में मौजूद लंबी नली की सहायता से फूलों के अंदर से पराग चूस लेती है। मेंधक के पास कीडों को पकड़ने के लिए लिसलिसी जीब होती है। हाथी के पास पेड़ की पत्तियां तोड़ने के लिए लंबी सून्ड होती है। जन्तूओं के बच्चों की देखभाल आईए अब हम अपने दूसरे विशय जन्तूओं के बच्चों की देखभाल पर चलें। हमने देखा है कि जन्तूओं के बच्चे भी उन्हीं की तरह दिखते हैं। सभी जन्तू अपने बच्चों को खाना खिलाते हैं और उनकी देख इकभाल करते हैं। और कीडों के बारे में जाने। पानी में रहने वाले जन्तूओं को जल्चर कहते हैं। मचली, वेल और कच्छवा जल्चर के उधारन हैं। कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो जमीन और पानी दोनों में रह सकते हैं। उन्हें जल स्थल्चर कहते हैं। जैसे की मिंधक और साब, कीडे जमीन या किसी दूसरे आधार के सहारे रेंगते हैं, जैसे की मकडी और चीटी, कुछ कीडे उड़ भी सकते हैं. पक्षी, आईए अब पक्षियों के बारे में जानें, पक्षी ऐसे जन्तू होते हैं, जिनके पास पंक होते हैं, और वो उड़ सकते हैं, उनके शरीर पर भी पंक होते हैं, जो उन्हें गरम रखते हैं, वे पेडों पर घोसला बनाते हैं, ये घोसले ही उनके घर होते हैं, ज पक्षियों की चोंच पक्षी अपने बच्चों को अपनी चोंच की सहायता से खाना खिलाते हैं विभिन पक्षियों में विभिन तरह की चोंचें होती हैं उदारण स्वरूप गिद्ध और बाज में जानवरों का मास खाने के लिए तीखी और मस्बूत चोंच होती है जबकि बत्तक की चोंच पानी में रहने वाली पौध और कीडे खाने के लिए चोड़ी और चप्टी होती है कट फोडवा की चोंच पेड़ों में रहने वाले कीड़ों को निकालने के लिए लंबी, नुकीली और कठोर होती है पक्षियों के पैर और पंजे अलग-अलग पक्षी अपने पैर और पंजों का प्रेयोग अलग-अलग तरीके से करते हैं गिद और बाज के पंजे छोटे जानवरों को पकड़ने के लिए तीखे और मजबूत होते हैं बतक के पंजे तैरने में सहायता देने के लिए जाल युक्त होते हैं कट फोडवा के पैर चोड़े होते हैं जो उसे पेड़ पर चढ़ने में सहायता करते हैं आहार श्रिंखला आहार श्रिंखला उस अनुक्रम को कहते हैं, जो बताता है कि जिन्दा रहने के लिए कौन जन्तु क्या खाता है। वे विभिन आकार प्रकार और रंग के होते हैं। जन्तु विभिन्न प्रकार के होते हैं, जैसे थल्चर, जल्चर, जल्स थल्चर, कीड़ा और पक्षी, जमीन पर रहने वाले जन्तुओं को थल्चर कहते हैं। थल्चरों का शरीर मुख्यतह चार भागूं, सिर, गर्दन, धड़ और पूँच में विभाजित होता है। और पानी दोनों में रह सकते हैं, उन्हें जल्स थल्चर कहते हैं। जमीन या किसी दूसरे आधार के सहारे रेंगने वाले जन्तुओं को कीड़ा कहते हैं। पक्षी उन जन्तुओं को कहते हैं, जिनके पास पंक होते हैं, और वो उड़ सकते हैं। उनके शरीर पर भी पंक होते हैं, जो उनके शरीर को गर्म रखते हैं। आहार श्रिंखला उस अनुक्रम को कहते हैं, जो बताता है कि जिन्दा रहने के लिए कौन जन्तु क्या खाता है।